Hi, first of all online tarot certification course जिसका काफ़ी टाइम से काफ़ी सारे लोग वेट कर रहे हैं, वो लॉन्च हो गया है और अभी अर्ली बर्ड डिस्काउंट भी चल रहा है। तो मैं अपनी यूट्यूब फैमिली को यही कहना चाहूँगी कि अगर आप इस कोर्स में इंटरेस्टेड हैं तो इस अपॉर्चुनिटी को ज़रूर अवेल करें। कोर्स का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए जी, आपकी Pick a Card Reading शुरू करते हैं। टॉपिक आप सब लोग जानते हैं कि बाकी के 2022 में क्या होने वाला है। तो कोई भी सवाल आपके मन में है अगेन बाकी के 2022 को लेकर, जैसे कि जो गोल स्टार्टिंग में आपने सेट किए थे अभी तक नहीं अचीव कर पाए हैं, एंड ऑफ 2022 तक आप उन गोल्स को अचीव कर पाएंगे या नहीं, या फिर क्या गाइडेंस हो सकती है जिसको फॉलो करके आप इन गोल्स को अचीव कर पाएँ, बाकी के 2022 को बेहतर कर पाएँ, या इन जनरल ही आपके मन में क्यूरियोसिटी हो रही है कि बाकी के 2022 में क्या होने वाला है, कुछ जाते जाते अच्छा 2022 करके जाएगा या नहीं, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और जैसे कि आप देख पा रहे हैं मेरे सामने यहाँ पे तीन पाइल्स हैं। फर्स्ट पाइल में है Purple Nail Paint, सेकंड पाइल में है White Nail Paint and third pile में है Peachish orangish Nail Paint. यहाँ पर मैंने डेट ऑफ बर्थ के हिसाब से भी पाइल को चूज़ करने का ऑप्शन रखा है। वैसे मुझे लगता है इंट्यूटिवली अगर आप पाइल को चूज़ करें तो ज़्यादा बेहतर है, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि मैं डेट ऑफ बर्थ को भी इंक्लूड करूँ तो why not. And अब आप आंखें बंद करके बाकी के 2022 को विजुलाइज करें, जो भी आप जानना चाहते हैं उसके बारे में भी सोचें। आंखें खोल के जो भी पाइल आपको सबसे पहले अट्रैक्ट करता है उसको आपने चूज़ कर लेना है। तो चलिए जी, आपकी Pick a Card Reading शुरू करते हैं। और अगर आपने पाइल वन यानी कि Purple Nail Paint को चूज़ किया है या फिर आपका डेट ऑफ बर्थ इन्हीं नंबर्स में से है तो ये रीडिंग आपके लिए है। और चलिए देखते हैं पाइल वन की कार्ड्स क्या कहते हैं। जो भी अभी समय 2022 के ख़त्म होने में बचा है उसमें आपकी लाइफ में क्या होने वाला है। तो देखिए, सबसे पहले जो टाइम निकल गया 2022 का उसके बारे में हम देखेंगे, करंट एनर्जीज़ को देखेंगे और फिर हम देखेंगे कि आगे क्या होगा। तो देखिए, सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं three of cups and companionship, और ये दोनों ही कार्ड्स कहीं सिमिलर सी एनर्जीज़ की बात करते हैं। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है तो थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि किसी तरीके की सेलिब्रेशन, गेट टुगेदर, रीयूनियन पीछे 2022 में रहा जिसमें आपने बहुत ही एक्टिवली अपने आप को इन्वॉल्व किया, पार्टिसिपेट किया। कुछ के लिए हो सकता है कि ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग पे आपने बहुत ज़्यादा फोकस किया। कुछ के लिए हो सकता है कि आपने बहुत सोशलाइज किया। कुछ के लिए हो सकता है कि अपने प्रोफेशनल फ्रंट में आपने अपने नेटवर्क को और बढ़ाना चाहा, या फिर प्रोफेशनल फ्रंट में आपकी ज़्यादा मीटिंग्स रहीं, आपने ज़्यादा सेमिनार्स को अटेंड किया, आपने कोई वर्कशॉप अटेंड करी, कहीं देखिए ओवरऑल आपने लोगों के साथ बहुत ज़्यादा इंटरैक्ट किया, बहुत ज़्यादा बात करी और जो भी लोग आपकी लाइफ में हैं, भले ही वो आपके प्रोफेशनल फ्रंट में हो या पर्सनल फ्रंट में हो, वो आपके लिए काफ़ी अहम रहे। एंड देखिए कहीं ओवरऑल के लिए देखें तो आपने रिलेशनशिप्स को बहुत बहुत इम्पोर्टेंस दी, इन द प्रोसेस खुद को इग्नोर किया, अपनी विशेस, अपनी डिज़ायर्स को इतनी इम्पोर्टेंस नहीं दी, लोगों को खुश करने पे आपका ज़्यादा अटेंशन या फोकस रहा। और देखिए इसी वजह से या फिर अदरवाइज़ भी जो भी लोग आपकी लाइफ में हैं, अगेन वो आपके प्रोफेशनल फ्रंट में हो सकते हैं, पर्सनल फ्रंट में हो सकते हैं, उन्होंने आपको फॉर ग्रांटेड लिया, उन्होंने काफ़ी you know आपको कंट्रोल करना चाहा या फिर काफ़ी आपको डोमिनेट किया, या कुछ के लिए हो सकता है कि आपकी ही इन्हीं चीज़ों को लेकर बहुत रिजिड एनर्जीज रहीं। और देखिए यहाँ पे सस्टेनर का कार्ड भी कहता है कि किसी चीज़ को बहुत you know आपने प्रोटेक्ट करना चाहा, कैसे you know चीज़ों को आप सस्टेन करें, इस पे आपका फोकस रहा। ये भी सबके लिए डिफर करेगा, लेकिन यहाँ पर ज़्यादा मुझे दिख रहा है कि रिलेशनशिप्स को प्रोटेक्ट करने पे आपका ज़्यादा फोकस रहा। और कहीं देखिए अभी आपको ऐसा लग रहा है कि आपने काफ़ी अपॉर्चुनिटीज़ इसी चक्कर में मिस करी, अच्छी चीज़ें आपकी लाइफ में आ रही थी उनको भी आपने मिस किया। और कहीं देखिए बहुत एक फुलिशनेस सी आप महसूस कर रहे होंगे। यहाँ पे द फूल रिवर्स का कार्ड इसी एनर्जी की बात करता है। कहीं आपने बिना सोचे समझे कुछ काम किए, कहीं आपने अनकैलकुलेटेड रिस्क लिए, और अगेन मैं कहूँगी आपको ऐसा लग रहा है अभी कि आप बहुत बेवकूफ़ बने या फिर आपने बहुत बड़ी बेवकूफ़ी करी। और कहीं देखिए अभी आप डिफरेंट नज़रिए से चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं, थोड़ा सा you know अपना परसेप्शन, अपना तरीका चीज़ों को अगेन मैं कहूँगी डील करने का बदलना चाह रहे हैं। और कहीं जो भी you know चीज़ें आपको रिस्ट्रिक्ट कर रही हैं, जो भी चीज़ें आपको रोक रही हैं, उनको भी आप तोड़ के अपने लिए एक फ्रीडम चाहते हुए दिख रहे हैं। और देखिए बहुत एक नेगेटिव एनर्जीज़ में भी आप अभी करंटली रहते हुए दिख रहे हैं। यहाँ पे नाइन ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड एक नेगेटिव एनर्जी की बात करता है, फिक्र की बात करता है, चिंता की बात करता है, ओवर थिंकिंग की बात करता है, और आपके लिए करंटली कुछ ऐसा ही रहता हुआ दिख रहा है। और नीचे देखिए रेबल का कार्ड कहीं इन्हीं एनर्जीज में से बाहर निकलने की बात करता है, या फिर से मैं कहूँगी जो भी चीज़ें आपको रिस्ट्रिक्ट कर रही हैं, रोक रही हैं, जो भी बंधन है, जो भी लिमिटेशंस हैं, उनको आप तोड़ के अपने लिए अगेन एक फ्रीडम चाहते हैं, चाह रहे हैं। और देखिए लिमिटेशंस, ये रिस्ट्रिक्शंस सबके लिए डिफर कर सकती हैं।
कुछ के लिए फैमिली की तरफ से रिस्ट्रिक्शंस, लिमिटेशंस हो सकती हैं, कुछ के लिए आपके वर्क फ्रंट में कुछ लिमिटेशंस, रिस्ट्रिक्शंस हो सकती हैं, कुछ के लिए आपके ही नेगेटिव थॉट्स, आपके ही नेगेटिव बिलीफ सिस्टम एक रिस्ट्रिक्शन हो सकते हैं जो आप जो चाह रहे हैं उसको अचीव करने के लिए आपको रोक रहे हैं। और देखिए यहाँ पे क्वेरल का कार्ड भी कहीं सिमिलर सी एनर्जीज की बात करता है। इसीलिए जो भी आपके लव्ड वंस हैं, या तो उनके साथ या फिर वर्क फ्रंट में किसी के साथ एक आपकी आर्ग्यूमेंट हो रही है, किसी लेवल पे किसी तरीके की लड़ाई हो रही है। कभी-कभी होता है ना, हम बात नहीं कर रहे होते हैं, कोल्ड वॉर चल रहा होता है, तो कुछ के लिए ऐसी भी एनर्जीज रह सकती हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आप खुद से ही लड़ रहे हैं, खुद से ही फाइट कर रहे हैं इन्हीं सब चीज़ों से बाहर निकलने के लिए। एंड देखिए यहाँ पर आपको सबसे पहली चीज़ मैं यही कहना चाहूँगी पाइल वन कि बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है कि इन्हीं नेगेटिव एनर्जीज से आप अपने आप को बाहर निकालें, क्योंकि देखिए जितना आप इन नेगेटिव एनर्जीज में रहेंगे उतना आप अपने गोल, अपने मकसद से दूर जाते जाएंगे। तो ये एक जो एग्रेसिव एनर्जीज अभी दिख रही हैं, इसको आप पॉजिटिव डायरेक्शन में अप्लाई करें, यानी कि जो आप चाहते हैं अचीव करने के लिए उसके लिए अप्लाई करें, इसके बजाय कि जो भी लोग हैं, जो भी सिचुएशन है या फिर जो चीज़ें आपको नेगेटिव कर रही हैं उनसे you know उलझने में आप लगाएं। क्योंकि देखिए अगर ऐसा आपने नहीं करा तो यहाँ पे फोर ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि बहुत आप इमोशनली लो फील कर सकते हैं। इनफैक्ट देखिए अगर ऐसा ही चलता रहा तो आप कहीं बहुत एक, मैं कहूँगी, अपने गोल, अपने मकसद को लेकर डीमोटिवेट रह, डीमोटिवेटेड रह सकते हैं। और देखिए कहीं आप बहुत ज़्यादा जो अपॉर्चुनिटीज़ आपने मिस करी उनके बारे में सोचते हुए दिख रहे हैं। और देखिए जितना टाइम जो अपॉर्चुनिटीज़ आपने मिस करी आप उन पे फोकस करने में लगा रहे हैं, उतना ही आप एक लो एनर्जीज़ में जाते जा रहे हैं। तो यहाँ पे फिर से मैं कहूँगी पाइल वन, जो हो गया वो आप नहीं बदल सकते हैं, आप जितनी भी कोशिश कर लें। आप इस टाइम पे सिर्फ यही कर सकते हैं कि करंट मोमेंट का आप अपने हाथ में चार्ज लें, अपने गोल, अपने मकसद के लिए आप खुद को मोटिवेट करें। जो भी आपकी सेल्फ टॉक नेगेटिव हो रही है उसको आप पॉजिटिव करें, एक एंथुजियाज्म, एक एक्साइटमेंट अपने गोल के लिए लेकर आएँ। और देखिए यहाँ पे गाइडेंस का कार्ड कहता है ज़रूरत पड़े तो प्रोफेशनल गाइडेंस लें, या फिर जिस इंसान को आप ट्रस्ट करते हैं, जो एक्सपीरियंशियल हैं, आप उनसे डिस्कस करें, उनसे बात करें। और हो सकता है कि कुछ पाइल वन ऐसी एनर्जीज में भी हैं, लेकिन देखिए कहीं जो भी आप चाह रहे हैं आगे एक्शन इनिशिएटिव्स उसके लिए मिसिंग रहते हुए दिख रहे हैं। इसके लिए सबके लिए डिफरेंट रीज़न हो सकता है, लेकिन मेजरली यहाँ पे फोर ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि जो अपॉर्चुनिटीज़ आपने मिस करी आप उन पे बहुत फोकस कर रहे हैं। तो फिर से पाइल वन, इसी चीज़ को चेक करके करेक्ट करना बहुत बहुत इम्पॉर्टेंट है। अगर आप बाकी के 2022 को बेटर करना चाहते हैं, अपने गोल अपने मकसद को अचीव करना चाहते हैं। और देखिए कहीं एंड ऑफ 2022 के लिए यहाँ पे three of wands and possibilities के कार्ड्स कहते हैं कि आप अपने आप को डेफिनेटली इन एनर्जीज में से बाहर निकाल पाएंगे। और जो मैं कह रही हूँ अगर आप उसको अप्लाई करेंगे तो देखिए आप और जल्दी इस एनर्जी से निकल पाएंगे, आप जल्दी चीज़ों का चार्ज अपने हाथ में ले पाएंगे और बाय द एंड ऑफ 2022 आप अपने गोल मकसद को भी अचीव कर पाएंगे। और अगर ऐसा आप नहीं करते हैं तो भी विद इन अ मंथ और टू आप इन एनर्जीज़ में से तो बाहर निकलेंगे ही, और जो भी पॉसिबिलिटीज़ हो सकती हैं आगे बढ़ने की, ग्रोथ और प्रोग्रेस अपनी लाइफ में लेकर आने की, आप उसके ऊपर फोकस करते हुए दिख रहे हैं और कहीं एक लॉन्ग टर्म प्लानिंग करते हुए दिख रहे हैं। कैसे देखिए आप, अगेन मैं कहूँगी अपने गोल अपने मकसद को अचीव करें, उसके ऊपर भी आप फोकस करते हुए दिख रहे हैं। एंड देखिए यहाँ पर गाइडेंस का कार्ड कहता है ऑब्स्टिकल्स, और बहुत क्लियर मैसेज है कि देखिए एक भी इंसान इस दुनिया में नहीं है जिसकी लाइफ में कुछ इश्यूज, कुछ मसले, कुछ रुकावटें ना हों। जब हम इन रुकावटों पे फोकस करते हैं तो ये रुकावटें इतनी बड़ी हो जाती हैं कि फिर ये हमें हमारे गोल अपने मकसद को नहीं अचीव करने देती हैं। और जब हम इन रुकावटों को you know अपने माइंड में बहुत छोटा बना देते हैं तो यकीन मानिए ये इतनी छोटी हो जाती हैं कि फिर ये हमें बॉदर नहीं करती हैं। तो इस चीज़ का ख्याल रखें। और यहाँ पे देखिए ब्रिज का कार्ड कहता है कि अभी you know जो एक गैप आ गया आपके और आपके गोल के मकसद के बीच में, उसको आप ब्रिज करना चाह रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। लेकिन यहाँ पे फोर ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि उस तरीके के एक्शन इनिशिएटिव्स आप नहीं ले रहे हैं। तो फिर से मैं आपको कहूँगी कि जो आप चाह रहे हैं वो बहुत अच्छी बात है, लेकिन जब तक आप एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं लेंगे तब तक आप उसको नहीं अचीव कर पाएंगे। यहाँ पे ओरिजिनलिटी का भी कार्ड कहता है कि आपके माइंड में आगे बहुत ब्रिलियंट, बहुत अच्छे अच्छे आइडियाज़ आ रहे हैं, आप नए तरीके से चीज़ों को करना चाह रहे हैं। और अगर ऐसा नहीं है तो यहाँ पे ओरिजिनलिटी का कार्ड कहता है कि आप जो भी पुरानी चीज़ें हैं, पुरानी बातें हैं, पुराने तरीके हैं, उनको let go करके एकदम से you know एक नई एनर्जी, नई ऊर्जा अपने लिए लेकर आएँ, नए तरीके से चीज़ों को देखें, नए तरीके से चीज़ों को डील करें, एक फ्रेश बिगनिंग आप अपने you know life में लेकर आएँ, भले ही वो आपका प्रोफेशनल फ्रंट हो या पर्सनल फ्रंट हो। तो देखिए डेफिनेटली यहाँ पे वन का कार्ड कहता है कि आप अपने गोल, अपने मकसद को अचीव कर लेंगे।
तो ये थी पाइल वन आप लोगों के लिए रीडिंग। और अगर आपको आपके सवालों का जवाब मिला है तो इस चैनल को ज़रूर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। और अगर आपने पाइल टू यानी कि White Nail Paint को चूज़ किया है या फिर आपका डेट ऑफ बर्थ इन्हीं नंबर्स में से है तो ये रीडिंग आपके लिए है। और चलिए देखते हैं पाइल टू की कार्ड्स क्या कहते हैं। जो भी अभी टाइम 2022 के एंड होने में रहता है उसमें आपकी लाइफ में क्या हो रहा है। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि 2022 की स्टार्टिंग में क्या रहा, मिड ऑफ 2022 में क्या रहा, अभी क्या हो रहा है और आगे क्या हो, होगा। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है द व्हील ऑफ फॉर्चून, और ये कार्ड कहता है कि 2000 स्टार्टिंग में चीज़ें कहीं बहुत स्पीड से आपकी लाइफ में आगे बढ़ी होंगी। कुछ के लिए प्रोफेशनल फ्रंट में हो सकता है कि एकदम से अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ आपके लिए आई होंगी, एक ग्रोथ, एक प्रोग्रेस किसी लेवल पे रही होगी, और जो भी चीज़ें 2021 में स्टक थी उनमें भी कहीं एक मूवमेंट आई होगी। पर्सनल लाइफ में भी देखिए अगेन मैं कहूँगी बहुत ज़बरदस्त एक शिफ्ट, एक मूवमेंट रहा होगा। कुछ के लिए हो सकता है कि ट्रैवल या तो आपने किया या ट्रैवल से रिलेटेड अपॉर्चुनिटीज़ रहीं, लेकिन जो भी सरफेस लेवल पे रहा, कहीं डीपर लेवल के लिए देखिए आपने बहुत एक्टिवली इन्हीं चीज़ों में अपने आप को इन्वॉल्व नहीं किया, पार्टिसिपेट नहीं किया, या नटशेल में मैं कह सकती हूँ कि जितनी स्पीड से चीज़ें आगे बढ़ रही थीं कहीं आपकी स्पीड उतनी नहीं थी, या फिर आप you know उन चीज़ों की स्पीड के साथ अपनी स्पीड को नहीं मैच कर पाए, और इसीलिए हो सकता है कि कुछ अपॉर्चुनिटीज़ को भी आपने मिस किया। और इसके लिए सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं, लेकिन यहाँ पे द हीलर का कार्ड कहता है कि पीछे हो सकता है 2021 में कुछ इश्यूज रहे, कुछ मसले रहे जिन्होंने आपको हर्ट किया और कहीं आप उसी की ही हीलिंग करना चाह रहे थे, या फिर उन्हीं चीज़ों को लेकर एक हर्ट थी जिसकी वजह से सरफेस लेवल पे जो अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ थी उनको आप देख नहीं पाए, उनको आप ग्रैब उस तरीके से नहीं कर पाए, उनको आप अवेल उस तरीके से नहीं कर पाए। और इसीलिए देखिए मिड ऑफ 2022 में या फिर अभी पीछे कुछ टाइम के लिए कुछ you know एक उदासी, कुछ मायूसी भी आपने महसूस करी, एक हर्ट भी आपके मन में चीज़ों को लेकर या फिर किसी भी चीज़ को लेकर रही। देखिए जनरल रीडिंग है तो यहाँ पे थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि रिलेशनशिप को लेकर अभी you know पीछे आप बहुत हर्ट महसूस कर रहे थे, एक तकलीफ थी। कुछ के लिए प्रोफेशनल फ्रंट में कोई बात हो सकती है और कहीं बहुत लॉजिकली आप चीज़ों को एनालाइज करना चाह रहे थे, माइंड से चीज़ों को डील करना चाह रहे थे या कर रहे थे। कुछ के लिए हो सकता है कि किसी फीमेल की वजह से कुछ इश्यूज, कुछ मसले रहे हों और देखिए कहीं यहाँ पर The travelling and ten of wands के कार्ड्स कहते हैं कि अभी फ़िलहाल you know एक शिफ्ट, एक मूवमेंट आप फिर से अपनी लाइफ में लाना चाह रहे हैं। जो भी चीज़ों ने आपको परेशान किया या फिर इश्यूज मसले रहे उनको छोड़ के आप आगे बढ़ना चाह रहे हैं। और कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि आप ट्रैवल करना चाह रहे हैं या फिर ट्रैवल रिलेटेड आप कोई प्लानिंग कर रहे हैं और जो भी चीज़ों को रिलेटेड एक प्रेशर, एक बर्डन आपने महसूस किया उसको ही आप ऑफलोड करना चाह रहे हैं, आप अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को कम करना चाह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि पीछे जो भी इश्यूज मसले रहे उनका बहुत ज़्यादा एक प्रेशर ले रहे हैं और कहीं you know over burden, over pressurise again मैं कहूँगी आप किसी चीज़ को लेकर महसूस कर रहे हैं। तो यहाँ पे सबसे पहली चीज़ पाइल टू मैं आपको यही कहूँगी कि बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है आप अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को कम करें। अगर आप नहीं कर रहे हैं, कैसे इस प्रेशर, कैसे इस बर्डन को आप you know आ, कम कर सकते हैं, उस पर आप ज़रूर फोकस करें। क्योंकि देखिए यहाँ पे गाइडेंस से भी आप लोगों के लिए एक्सेस का कार्ड है और जैसे कि इस कार्ड को आप देख पा रहे हैं, इस फिगर ने अपने ऊपर बहुत कुछ you know लिया हुआ है। तो देखिए अगेन यही गाइडेंस है कि इन्हीं चीज़ों को जिनको आपने अपने ऊपर लिया हुआ है, ये सबके लिए डिफ़र कर सकता है। कुछ के लिए हो सकता है कि आप ओवर इमोशनल हो रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है आप ओवर लॉजिकल हो रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है आपने ओवर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ ली हुई हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि आप अपना तो काम कर रहे हैं, आप you know अपने आसपास के जो लोग हैं उनका भी काम कर रहे हैं। तो देखिए जो भी चीज़ एक्सेस है उसको कम करना बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है अगर आप चाहते हैं कि बाकी का 2022 आपका अच्छा जाए। और यहाँ पे देखिए द वोम का कार्ड भी कहीं सिमिलर सी एनर्जीज की बात करता है कि खुद को प्रायोरिटाइज करें, खुद को नरिश करें, खुद को नर्चर करें। और देखिए काफ़ी सारे पाइल टू के लिए हो सकता है कि ऐसा आप करना चाह रहे हैं और इसी पे ही किसी लेवल पे आप फोकस भी कर रहे हैं। यहाँ पे जेनरॉसिटी यानी कि सैटर्न इन Leo का कार्ड कहता है कि आप देखिए लोगों के लिए बहुत ज़्यादा केयरिंग, लोगों के लिए बहुत लविंग हो रहे हैं। और यहाँ पे मैं आपको यही कहूँगी कि in the process pile two खुद को बिल्कुल भी निगलेक्ट ना करें। और देखिए इस जेनरॉसिटी की ही वजह से हो सकता है आपने बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ अपने ऊपर ली हों, तो फिर से इस चीज़ को ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। और कहीं देखिए <clears throat> जब क्या होता है ना, हम बहुत ज़्यादा लोगों के लिए करते हैं तो हमारी एक्सपेक्टेशंस उनसे बढ़ जाती हैं और जब हमें ज़रा सा भी उनकी तरफ से वैसा रिस्पॉन्स नहीं मिलता तो हम परेशान होते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको यही कहूँगी पाइल टू की गिविंग एंड रिसीविंग वाली एनर्जीज़ में एक बैलेंस रखें। आप इतने भी जनरस ना हो जाएं, आप इतना भी लोगों को ना you know give करें कि आपकी एक्सपेक्टेशंस अगेन उनसे बहुत ज़्यादा बढ़ जाएं और फिर आप परेशान हो, क्योंकि देखिए कहीं इसी चीज़ की स्टार्टिंग किसी लेवल पे होती हुई दिख रही है। एंड अब देखते हैं कि आगे 2022 जो रह गया है उसमें क्या रहेगा। तो देखिए यहाँ पर सेवन ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि कहीं आपको ऐसे लग रहा है कि अब जो आपका गोल है, जो आपका मकसद है, आप उस पर फोकस करना चाह रहे हैं। जो भी डिस्ट्रैक्शंस हैं, जो भी चीज़ें आपको आपके मकसद से डिविएट कर रही हैं, आप उन्हीं सब चीज़ों को ख़त्म करना चाह रहे हैं, आप उन्हीं सब चीज़ों को ओवरकम करना चाह रहे हैं और बिल्कुल अगेन अपने गोल, अपने मकसद पे फोकस करना चाह रहे हैं। पीछे कोई डिसीजन, कोई चॉइस आपको लेनी थी, आप नहीं ले पा रहे थे क्योंकि अगेन आप बहुत ज़्यादा डिस्ट्रैक्टेड महसूस कर रहे थे। आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस थे, आपके पास बहुत सारी चॉइसेस थी, तो कहीं देखिए आप वो डिसीजन, वो चॉइस लेना चाह रहे हैं। और इसी से ही रिलेटेड देखिए आपको कुछ लोगों का सपोर्ट मिल रहा है। और देखिए वी आर द वर्ल्ड का कार्ड कहता है कि आउट ऑफ द कंट्री से रिलेटेड कोई एक्टिविटी किसी लेवल पे या तो पाइल टू आप चाह रहे हैं या फिर कोई हो रही है, और अगर ऐसा नहीं है तो देखिए कोई बड़ी चीज़ आप करना चाह रहे हैं। कहीं कुछ के लिए हो सकता है कि आप अपना सोशल सर्कल बनाना चाह रहे हैं, वर्क फ्रंट से रिलेटेड अगर है तो आप अपना नेटवर्क बढ़ाना चाह रहे हैं, ज़्यादा लोगों से इंटरेक्ट करना चाह रहे हैं, ज़्यादा लोगों से कनेक्ट करना चाह रहे हैं। और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आप बहुत सारे लोगों को जोड़ के कोई you know काम टीम वर्क में या फिर एक you know बड़ी ऑर्गेनाइजेशन के साथ मिलके कोई बड़ा काम करना चाह रहे हैं। और देखिए यहाँ पर ट्रांसफॉर्मेशन का कार्ड कहता है कि इसी से ही रिलेटेड कुछ चेंजेस हो रहे हैं, काफ़ी सारी एंडिंग बिगनिंग या फिर कोई एक चीज़ को लेकर एक एंडिंग बिगनिंग रह रही है। लेकिन देखिए यहाँ पे टेन ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड कहता है <clears throat> कि कहीं फैमिली में इसी वजह से या फिर अदरवाइज़ भी कुछ इश्यूज, कुछ मसले रह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आपको फैमिली की तरफ से वो सपोर्ट, वो एक you know एक कोऑपरेशन नहीं मिल रही है जो आपने एक्सपेक्ट करी थी, जो आप चाह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आपका काफ़ी खर्चा हो रहा है। और देखिए कहीं ये दोनों ही कार्ड्स सेलिब्रेशन की बात करते हैं, गेट टुगेदर की बात करते हैं, रीयूनियन की बात करते हैं, तो कुछ ऐसा भी आप प्लान करते हुए दिख रहे हैं। और देखिए फिर से मैं कहूँगी कोई बड़ी परचेज़ आप करना चाह रहे हैं, कर रहे हैं, आपका खर्चा हो रहा है। और जो लोग अपने रिलेशनशिप में या किसी भी चीज़ को लेकर, फाइनेंसेस, मनी को लेकर एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी चाह रहे हैं, तो कहीं देखिए पाइल थ्री ये आपको नहीं मिल रहा है। यहाँ पे डिफेंस का कार्ड कहता है कि हालांकि आप बहुत कोशिश कर रहे हैं चीज़ों को डिफेंड करने के लिए, और देखिए कहीं मटेरियलिस्टिक चीज़ें आपके लिए अहम रह सकती हैं, या फिर आप you know अपने फाइनेंसेस को बेटर करना चाह रहे हैं, फाइनेंसेस मनी से रिलेटेड ग्रोथ चाह रहे हैं। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि इनहेरिटेंस से रिलेटेड you know property की इनहेरिटेंस हो सकती है, या फिर किसी भी चीज़ की इनहेरिटेंस से रिलेटेड कुछ इश्यूज़ हैं जिनके लिए आप कहीं किसी लेवल पे you know fight करना चाह रहे हैं, उनको पोजेस करना चाह रहे हैं। लेकिन देखिए कहीं <clears throat> बहुत एक पॉजिटिव रिजल्ट उसी से ही रिलेटेड रहता हुआ नहीं दिख रहा है। अगेन चेंजेस रह रहे हैं, लेकिन पूरी तरीके से आप उन चीज़ों को पोजेस करते हुए नहीं दिख रहे हैं। पूरी तरीके से कहीं एक स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी या फिर मटेरियलिस्टिक टैंजिबल मनी पैसे से रिलेटेड वो गेन, वो स्टेबिलिटी, वो सिक्योरिटी नहीं रहती हुई दिख रही है। और यहाँ पे डेजर्ट का कार्ड कहता है <clears throat> कि एक अकेलापन भी हो सकता है किसी लेवल पे आप महसूस करें। यहाँ पे देखिए हालांकि वी आर द वर्ल्ड का कार्ड एक सपोर्ट, एक कोऑपरेशन की बात करता है, और कभी-कभी क्या होता है ना पाइल थ्री की सबका सपोर्ट, सबकी कोऑपरेशन होने के बावजूद भी हम एक अकेलापन महसूस करते हैं। और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि कुछ लोगों का आपको सपोर्ट मिल रहा है और कुछ लोगों का सपोर्ट नहीं मिल रहा है, जिसकी वजह से भी कुछ इश्यूज, कुछ मसले हो रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए गाइडेंस अगेन यही है कि जब आप इस you know excessive जो भी चीज़ आपकी लाइफ में अभी हो रही है उसको हटा देंगे अपनी लाइफ से, एक बैलेंस लेकर आएंगे। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि कोई चीज़ आप ओवर कर रहे हैं, ज़रूरत से ज़्यादा कर रहे हैं, इसमें आप बैलेंस लेकर आएंगे। या फिर फिर से मैं कहूँगी अगर आप ओवर इमोशनल हो रहे हैं, ओवर सेंटिमेंटल हो रहे हैं, ओवर लविंग केयरिंग किसी के लिए हो रहे हैं, या फिर आप ओवर हार्ड वर्क कर रहे हैं, ओवर अपने आउटकम से अटैच हो रहे हैं, नटशेल में कोई भी चीज़ आप ओवर कर रहे हैं उसको ज़रूर आपने चेक करके करेक्ट करना है। इसमें ही एक बैलेंस आपने लेकर आना है। तो ये थी पाइल टू आपकी रीडिंग, और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को ज़रूर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। और अगर आपने पाइल थ्री यानी कि पीचिश ऑरेंजिश नेल पेंट को चूज़ किया है, या फिर आपका डेट ऑफ बर्थ इन्हीं नंबर्स में से है, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और चलिए देखते हैं पाइल थ्री कार्ड्स क्या कहते हैं। जो भी टाइम अभी 2022 के एंड होने में बचा है वो आप लोगों के लिए कैसा रहेगा, क्या लेकर आ रहा है। तो यहाँ पे देखिए हम जो समय बीत गया है 2022 का उसके बारे में देखेंगे, करंट एनर्जीज देखेंगे, करंट सिचुएशन देखेंगे और फिर बाकी के 2022 को देखेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहला कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं द सन एंड कंप्लीशन, और ये कार्ड्स कहते हैं कि 2022 की स्टार्टिंग आपके लिए बहुत अच्छी, बहुत ज़बरदस्त रही होगी।
जो भी आपके गोल्स थे, जो भी आपके मकसद जिसको आप पाना चाहते थे लाइफ में, उनमें आपको सक्सेस मिली होगी। जिस चीज़ पे आप बहुत टाइम से काम कर रहे थे वो कंप्लीट हुए होंगे, या फिर कोई फेज़ आपका एंड हुआ होगा, एक नई बिगनिंग किसी भी लाइफ के एरिया में रही होगी। कुछ के लिए पर्सनल लाइफ हो सकती है, कुछ के लिए प्रोफेशनल लाइफ हो सकती है, जिसको लेकर या फिर अदरवाइज भी एक हैप्पीनेस, एक जॉय, एक सेटिस्फेक्शन 2022 के स्टार्टिंग में आपने इन जनरल या फिर किसी स्पेसिफिक चीज़ को लेकर महसूस करी होगी और बहुत एक पॉजिटिविटी आपके लिए रही होगी उस टाइम पे। बहुत एक you know again मैं कहूँगी पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड के साथ ही चीज़ों को आपने डील किया होगा। यहाँ पे सोर्ड का कार्ड भी बहुत ज़बरदस्त एक क्लैरिटी की बात करता है अपने गोल, अपने मकसद को लेकर। और देखिए मिड ऑफ 2022 के लिए यहाँ पे page of coins and receptivity के कार्ड्स कहते हैं कि फाइनेंशियली, पैसे, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों से भी रिलेटेड चीज़ें ठीक ठाक रही होंगी। और कहीं देखिए बहुत डिवोटेड, बहुत डेडिकेटेड तरीके से आपने अपने गोल, अपने मकसद को परसू किया होगा। यहाँ पे कुछ के लिए पर्सनल लाइफ से रिलेटेड कोई रिलेशनशिप हो सकता है, कुछ के लिए फैमिली हो सकती है, कुछ के लिए प्रोफेशनल फ्रंट हो सकता है। तो देखिए कोई भी लाइफ का एरिया हो सकता है या फिर इन जनरल भी एक प्रैक्टिकल रियलिस्टिक तरीके से आपने को, आपने चीज़ों को डील करना चाहा। और देखिए अगेन मैं कहूँगी मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड, मनी पैसे से रिलेटेड किसी लेवल पे किसी तरीके का गेन फ़ायदा हुआ या फिर इन चीज़ों पे आपने फोकस किया और साथ ही साथ एक लव, केयर, इमोशंस, फीलिंग्स भी मिड ऑफ 2022 या फिर जो समय अभी 2022 का निकल गया उसमें रहा। और देखिए बहुत एक इंटेंस इमोशंस, बहुत एक इंटेंस फीलिंग्स भी आपने अपने गोल, अपने मकसद को लेकर या फिर अपने वर्क फ्रंट पे या पर्सनल फ्रंट में किसी भी चीज़ को लेकर महसूस करी। और अभी अगर हम देखें तो कहीं देखिए आप थोड़ा सा इमोशनली लो फील करते हुए दिख रहे हैं। हालांकि देखिए कुछ रिस्क, कुछ you know एक चांसेस भी आप लेना चाह रहे हैं। पीछे अगर किसी चीज़ को लेकर आप इतने क्लियर नहीं थे तो कहीं उसी से ही रिलेटेड एक आपको लाइट दिखती हुई दिख रही है और उसके लिए आप बेबी स्टेप्स लेना चाह रहे हैं। मैं फिर से कहूँगी किसी तरीके का एक you know छोटा मोटा या फिर कैलकुलेटेड रिस्क भी आप लेना चाह रहे हैं, लेकिन आप इमोशनली लो फील कर रहे हैं या फिर मैं कहूँगी कि एक रेस्टलेसनेस, एक एंजाइटी किसी लेवल पे आप महसूस कर रहे हैं और जो भी चीज़ करंटली आप पाना चाह रहे हैं वो कहीं आपके लिए बहुत प्रेशियस, बहुत ज़्यादा you know एक वैल्यू रखती हुई दिख रही है। और देखिए पाइल थ्री बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो हम अचीव करना चाहते हैं, लेकिन सभी उतनी इम्पॉर्टेंट नहीं होती हैं। उनमें से कोई कोई चीज़ें मतलब ऐसे होता है कि हमें लगता है कि बस हमें ये चीज़, ये इंसान, ये जगह या फिर कोई मटेरियलिस्टिक चीज़ हो सकती है, गाड़ी या ज्वेलरी चाहिए ही चाहिए है। बहुत you know again मैं कहूँगी प्रेशियस वो चीज़ हमारे लिए होती है, बहुत वैल्यूएबल होती है। तो देखिए जो भी अगेन मैं कहूँगी चीज़ आप पाना चाह रहे हैं वो आपके लिए इसी तरीके की एक एनर्जीज रखती हुई दिख रही है। और कहीं देखिए अगेन आप बेबी स्टेप्स ले रहे हैं, आप रिस्क ले रहे हैं, लेकिन साथ ही साथ एक रेस्टलेसनेस रह रही है, साथ ही साथ किसी लेवल पे एक एंजाइटी रह रही है और इमोशनली थोड़ा सा आप लो महसूस करते हुए दिख रहे हैं। और देखिए जो 2022 अभी आने वाला है उसमें अब से लेकर अगले डेढ़ महीने तक कहीं एक अकेलापन या तो आप चाह रहे हैं या फिर एक अकेलापन आप महसूस कर रहे हैं और बहुत एक्टिवली आप किसी भी चीज़ में अपने आप को इन्वॉल्व नहीं कर रहे हैं। किसी लेवल पे किसी तरीके से आप you know एक बैक स्टेप लेना चाह रहे हैं, ले रहे हैं। आप चीज़ों को बहुत अच्छी तरीके से समझना चाह रहे हैं आगे बढ़ने से पहले। कुछ के लिए हो सकता है कि लिटरली इसी से ही रिलेटेड आप एक रिसर्च कर रहे हैं, एक इंट्रोस्पेक्टिव मोड में रह रहे हैं। और यहाँ पे मोरालिटी का कार्ड कहता है कि बहुत ज़्यादा लॉजिकली आप डीपर लेवल पे चीज़ों को एनालाइज कर रहे हैं, बहुत राइट एंड रॉन्ग के पॉइंट ऑफ व्यू से हर चीज़ को देख रहे हैं। और यहाँ पे मॉरल वैल्यूज़ आपके लिए हो सकता है बहुत बहुत अहम रह रही हैं। और मैं आपको यही कहूँगी पाइल थ्री कि लॉजिकल होना बहुत अच्छी बात होती है, लेकिन जब भी भी कोई चीज़ हम ओवर करते हैं तो हम परेशान होते हैं। जैसे कि ओवर लॉजिकल होते हैं या फिर ओवर इमोशनल होते हैं, ओवर गिविंग होते हैं। तो नटशेल में देखिए कोई भी चीज़ चाहे जितनी भी अच्छी हो, जब वो ज़रूरत से ज़्यादा होती है तो हमें परेशान करती है। तो यहाँ पे देखिए आप हार्ट और माइंड का एक बैलेंस ज़रूर रखें और ओवर भी कहीं मॉरल वैल्यूज़ पे ना फोकस करें। मैं हमेशा आप लोगों को एक कहानी सुनाती हूँ, अभी भी शॉर्ट में सुना दूँगी। एक कसाई एक गाय के पीछे भाग रहा होता है और गाय राइट की तरफ मुड़ती है। कसाई नहीं देख पाता, सामने खड़े हुए इंसान से पूछता है गाय किस तरफ को गई, और उस इंसान को कसाई की इंटेंशंस के बारे में पता होता है और इसीलिए वो कसाई को बोलता है गाय लेफ़्ट की तरफ गई, यानी कि झूठ बोलता है। तो टेक्निकली अगर आप देखें या फिर मॉरल वैल्यूज़ के पॉइंट ऑफ व्यू से आप देखें तो ये रॉन्ग है। लेकिन अगर यही झूठ किसी की जान बचाने के लिए बोला जाए, जैसे कि उस इंसान ने गाय की जान बचाने के लिए बोला, तो उसको हम रॉन्ग नहीं कहते हैं। इसी तरीके से देखिए मॉरल वैल्यूज़ का आप ख्याल रखें, लेकिन इतने रिजिड, इतने फिक्सेटेड ना हो जाएं किसी भी चीज़ को लेकर कि आप परेशान हों। क्योंकि देखिए यहाँ पे क्रिटिसिज्म का कार्ड भी कहता है कि आप ओवर क्रिटिकल होते हुए दिख रहे हैं। जो भी टाइम अभी 2022 के एंड होने में रहता है उसमें यहाँ पे देखिए सबके लिए क्रिटिसिज्म या जजमेंटल एटीट्यूड डिफर कर सकता है। कुछ के लिए हो सकता है कि आप खुद को लेकर बहुत ज़्यादा क्रिटिकल हो रहे हैं। देखिए वैसे भी यहाँ पे मार्स इन Virgo है, तो मार्स बहुत ज़बरदस्त एक एनर्जी की बात करता है, ड्राइव की बात करता है, पैशन की बात करता है, एक्शन इनिशिएटिव्स लेने की बात करता है। और Virgo साइन बहुत केयरफुली you know बहुत प्रैक्टिकली चीज़ों को डील करने की बात करता है। तो हो सकता है आपको ऐसे लग रहा हो कि आप कोई भी एफर्ट अपना वेस्ट नहीं करना चाहते हैं, आपकी एनर्जी हर चीज़ में यूटिलाइज होनी चाहिए। आप you know नहीं चाहते कि कोई आपको फॉर ग्रांटेड ले, या फिर देखिए इस तरीके की एक चीज़ें जो कि थोड़ी-थोड़ी सबके लिए डिफ़र कर सकती हैं वो आप नहीं चाह रहे हैं और इसीलिए आप बहुत ज़्यादा क्रिटिकल हो रहे हैं। अगेन कुछ लोग हो सकता है खुद को लेकर बहुत क्रिटिकल हो रहे हैं कि भाई आपने ऐसा क्यों नहीं किया, आप ये कर सकते थे, छोटी सी भी कोई गलती हो रही है तो आप बहुत ज़्यादा you know उसके बारे में सोच रहे हैं या परेशान हो रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि जो भी लोग आपकी लाइफ में हैं, यहाँ पर देखिए अगेन कुछ के लिए वर्क फ्रंट में लोग हो सकते हैं, कुछ के लिए पर्सनल फ्रंट पे लोग हो सकते हैं, उनको लेकर या सिचुएशंस को लेकर बहुत क्रिटिकल हो रहे हैं। और मैंने अभी बताया कि आप you know अगर ऐसी ही एनर्जीज में रहेंगे तो खाम खा आप परेशान होंगे और आप अपना ट्रू पोटेंशियल भी नहीं यूटिलाइज कर पाएंगे। क्योंकि देखिए जब हम लोगों की गलतियों को देखते हैं तो फिर हमें थोड़े टाइम बाद वही चीज़ें दिखनी शुरू हो जाती हैं। और इस दुनिया में कोई भी ऐसा इंसान नहीं है जिससे कभी ज़िंदगी में कोई गलती नहीं हुई है या फिर जो परफेक्ट हो। तो अगर एक परफेक्शनिस्ट वाला एटीट्यूड आप अपने आप को रखते हुए पाएँ तो इसको ज़रूर आप चेक करके करेक्ट करें, एक फ्लेक्सिबिलिटी लेकर आएँ। और एक डेढ़ महीने के बाद के लिए यहाँ पे knight of swords and participation के कार्ड्स कहते हैं कि कुछ चेंजेस डेफिनेटली आपकी लाइफ में आएंगे और ये पॉजिटिव चेंजेस रहते हुए दिख रहे हैं क्योंकि यहाँ पे पार्टिसिपेशन का कार्ड है। एक मूवमेंट, एक शिफ्ट आती हुई दिख रही है। ये मूवमेंट, ये शिफ्ट सबके लिए डिफर कर सकती है। कुछ के लिए हो सकता है कि आप ट्रैवल कर रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि पीछे किसी चीज़ में या करंटली किसी चीज़ में अगर आप अपने आप को अटका हुआ महसूस कर रहे थे तो उसमें से आप बाहर निकल रहे हैं।
और देखिए पार्टिसिपेशन का कार्ड अगेन एक सेलिब्रेशन की बात करता है, गेट टुगेदर की बात करता है, रीयूनियन की बात करता है। तो इस तरीके की चीज़ें रहती हुई दिख रही हैं। एंड ऑफ 2022 में फिर से देखिए मैं कहूँगी कुछ लोग हो सकता है ट्रैवल करना चाह रहे हैं या फिर change of place, change of location, change of residence, change of job, change of team, किसी भी तरीके के चेंजेस आ रहे हैं। और जो लोग शादी से रिलेटेड you know इस रीडिंग को देख रहे हैं या फिर आपके मन में है कि शादी होगी नहीं होगी, तो उससे रिलेटेड भी पॉजिटिव चीज़ें रहती हुई दिख रही हैं। यहाँ पे देखिए गैदरिंग टुगेदर का कार्ड भी कहीं एक साथ इकट्ठे होके किसी चीज़ को करने की बात करता है या फिर किसी गैदरिंग, किसी सेलिब्रेशन की बात करता है। और गाइडेंस के हिसाब से देखें तो ये कार्ड कहता है कि कहीं you know जितना आप लोगों को अपने साथ लेकर चलेंगे, जितना आप मिल के लोगों के साथ काम करेंगे, उतना ही एक बेटर एनर्जीज आप लेकर आएंगे। और देखिए यहाँ पर अगर हम देखें तो मैंने कहा था कि एक डेढ़ महीने तक आप थोड़ा सा लोगों से विड्रॉ कर रहे हैं, चीज़ों से विड्रॉ कर रहे हैं, एक्टिवली किसी भी चीज़ में इन्वॉल्व नहीं हो रहे हैं। तो कहीं देखिए इसी चीज़ से भी आप एंड ऑफ 2022 में यानी कि लास्ट के one, one and half month में बाहर निकलते हुए दिख रहे हैं। और देखिए यहाँ पे the shape shifter का कार्ड कहता है कि हो सकता है कि आप बहुत एक ख्याली दुनिया में भी किसी चीज़ को लेकर रह रहे हैं। अगर ऐसा आप पाएँ पाइल थ्री तो ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें। और दूसरी चीज़ देखिए शेप शिफ्टर का कार्ड कहता है कि every time everything is changing, तो कहीं उतनी स्टेबिलिटी सिक्योरिटी नहीं रहती हुई दिख रही है, इसके बावजूद कि कुछ पॉजिटिव चेंजेस आ रहे हैं। और इस टाइम पे बहुत बहुत इम्पॉर्टेंट है पाइल थ्री कि आप थोड़ा सा अपना फोकस, थोड़ा सा अपना कंसंट्रेशन जो भी आप चाहते हैं उस पे बनाए रखें, क्योंकि एक्सटर्नली हो सकता है कुछ चेंजेस आ रहे हैं और आप उन्हीं चेंजेस के साथ अपने you know behaviour को या एटीट्यूड को बार-बार चेंज करेंगे तो कुछ इश्यूज, कुछ मसले रह सकते हैं। तो नटशेल में देखिए एक फोकस, एक कंसंट्रेशन, एक ग्राउंडेड एनर्जीज बहुत बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगी आ, जो भी 2022 रह गया है उसमें। अदरवाइज़ आपके लिए अब से लेकर एक डेढ़ महीने के बाद चीज़ें किसी लेवल पे बेटर होती हुई दिख रही हैं, अगेन काफ़ी चेंजेस आते हुए दिख रहे हैं। तो ये थी पाइल थ्री आप लोगों के लिए रीडिंग। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को ज़रूर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।